तो हम Bootstrap components देखेंगे। सबसे पहले जैसे मैं ये बटन को देख रहा हूँ जिसमें प्राइमरी लिखा हुआ है, तो ये काफ़ी अच्छा बटन है। आप ऐसे कॉमन बटन काफ़ी जगह देखते होंगे मोबाइल में, वेब में। तो ये बटन बना कैसे, लाइक क्या करना पड़ा हमको, क्या CSS लिखनी पड़ी या Bootstrap कैसे हेल्प करता है? तो let's see, एक कंपोनेंट के लिए you need some CSS classes, और ये क्लासेस आपको बनानी नहीं है, ये Bootstrap में हैं। तो किस तरह की क्लासेस होती हैं? कुछ ऐसी क्लासेस होती हैं जो शेप डिफाइन करती हैं, जैसे इसकी राउंडेड रेक्टेंगल शेप है। ऐसे ही कलर डिफाइन करती हैं, जैसे ब्लू कलर का है। ऐसे ही साइज डिफाइन करती है, जैसे ये मीडियम साइज का है। ऐसे ही ब्लॉक है या इनलाइन है, ये डिसाइड करती है, इस केस में इनलाइन है। ऐसे ही स्पेशल कुछ चीज़ हो तो उसके लिए भी क्लासेस होती हैं, जैसे कि एक फील्ड बटन है। तो ये सारी चीज़ों से ये बटन बना हुआ है। ऐसे ही हर कंपोनेंट के लिए कुछ ऐसी क्लासेस होती हैं जिसके कॉम्बिनेशन से आप कुछ भी बना सकते हो। तो इसको फर्दर एक्सप्लेन करते हैं। पहले ये देखते हैं कि ऐसा बटन बनाने के लिए कैसा कोड लिखा जाएगा। तो आप यहाँ देख रहे हो इस स्लाइड में कि यहाँ पे बटन दिख रहा है आपको और उसका कोड भी दिख रहा है। तो कोड में एक स्पेशल चीज़ है क्लास, जिसमें आप ध्यान दे सकते हो। यहाँ पे BTN, जिसमें आपको दिखेगी इसकी शेप क्या है, ठीक है। तो BTN वो क्लास है जो शेप डिसाइड कर रही है, वो और कुछ नहीं, यानी राउंडेड रेक्टेंगल डिफाइन कर रही है, और BTN primary ये कलर डिसाइड कर रही है। तो इस तरह से आप देख सकते हो दो क्लास के कॉम्बिनेशन से आपने एक अच्छा बटन क्रिएट कर दिया और आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हो। सपोज एक दूसरा बटन देखते हैं, ये बटन ग्रीन कलर का है, तो इसमें क्या चेंज हुआ है? शेप तो वही है, तो same class but button success करके इसका कलर चेंज हो गया है। तो एक कलर्स का नाम रेड ग्रीन ब्लू नहीं है, तो हम देखते हैं कि कलर्स क्या-क्या तरीके के हैं Bootstrap में। सबसे पहले आप देखोगे primary, secondary, success, danger, warning, info, light, dark, इस तरह के कुछ कलर्स हैं Bootstrap में जो अवेलेबल हैं। तो आप एक एक करके इनका कोड देख सकते हो। प्राइमरी में जैसे हम BTN primary use कर रहे हैं, सेकेंडरी में हम BTN secondary use कर रहे हैं, ऐसे ही इसके बाद ये ग्रीन कलर है BTN success, ये डेंजर, उसके बाद वार्निंग, फिर इन्फो, फिर लाइट और डार्क। तो ये कलर क्यों यूज हुए हैं, उनके नाम क्यों हैं? क्योंकि बेसिकली आपको कुछ ही लिमिटेड टास्क करने होते हैं। जैसे कि आप बटन्स से या तो कोई चीज़ ओके या कुछ सक्सेस इवेंट क्रिएट करवाते हैं तो उसके लिए ग्रीन बटन बेटर है। कई बार आप कुछ डेंजरस चीज़ करते हैं जैसे डिलीट या अंडू, ऐसी कोई चीज़ जो कि यूज़र को थोड़ा ध्यान होना चाहिए, तो आप डेंजर कलर यूज़ कर सकते हो। अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में आप इन कलर को यूज़ कर सकते हो। तो आपको कलर का एग्जैक्ट पता नहीं होना चाहिए कि कितना ग्रीन है कितना रेड है, आप इन सीधे नंबर से आप एक बहुत ही अच्छा कलर यूज कर सकते हो। तो ये आपको एक कलर लाइब्रेरी प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट हम कुछ और Bootstrap कंपोनेंट देखेंगे। बटन हम अभी तक देख चुके हैं, तो हमने देखा बटन इस तरह का कुछ दिखाई देता है और उसके लिए क्लासेस हैं, वो एक कॉम्बिनेशन है BTN और BTN success, shape और कलर का। वैसे ही अलर्ट एक और कंपोनेंट है। अलर्ट कंपोनेंट कुछ इस तरह का दिखाई देता है और ये जनरली वहां यूज होता है जहां आप देख रहे हो कि लॉगिन सक्सेस हो गया या फिर लॉगिन में इनवैलिड पासवर्ड आया तो रेड कलर का अलर्ट आएगा, या फिर शॉपिंग कार्ट में आइटम ऐड हो गया तो उसका कंफर्मेशन, जनरली अलर्ट कुछ देर बाद गायब भी हो जाते हैं। तो इसमें भी क्लासेस अगर आप देखोगे तो अलर्ट और अलर्ट प्राइमरी, तो एक शेप दे रहा है इसको और एक इसको कलर दे रहा है। तो प्राइमरी को डेंजर कर दोगे तो ये रेड कलर का हो जाएगा। ऐसे ही बैज एक और कंपोनेंट है, इसमें आप देखोगे जैसे एक बटन मैं यूज़ कर रहा हूँ और उसके बीच में आपको दिख रहा है कि जैसे नाइन लिखा हुआ है, तो जैसे फेसबुक में भी नोटिफिकेशन कुछ आता है उसको भी हम बैज बोलते हैं। तो बैज के लिए भी क्लास है, आप देख सकते हो बैज क्लास और बैज लाइट, तो लाइट कलर उसको हमने प्रोवाइड किया है। तो इस तरह से कुछ बेसिक components हैं। एक और बहुत पॉपुलर कंपोनेंट हम देखते हैं लिस्ट। तो लिस्ट ग्रुप एक कंपोनेंट है, इसके अंदर दो चीज़ें हैं। सबसे पहले आप देखो कि इसमें एक लिस्ट ग्रुप है जो कि पूरे ग्रुप को कंटेन किया हुआ है, यानी सबके ऊपर हम लिस्ट ग्रुप लगाते हैं, यानी यूएल पे आप लिस्ट ग्रुप लगा सकते हो। ऐसे ही एक एक लिस्ट आइटम पे आप लिस्ट ग्रुप आइटम क्लास लगाते हो, तो इससे ये पूरी शेप बन के आती है। तो इनके दोनों के कॉम्बिनेशन से ऐसी लिस्ट बन रही है। ये लिस्ट आप काफ़ी कॉमनली मोबाइल में भी ऑब्जर्व करते होगे कि ऐसी लिस्ट मोबाइल में होती है जो आप इजीली क्लिक भी कर सकते हो। इसमें एक और स्पेशल चीज़ दिख रही होगी कि जैसे एक चीज़ सेलेक्टेड सी दिख रही है तो उसके लिए एक एक्टिव क्लास भी है, तो ये आप हॉवर पे भी लगा सकते हो क्लिक, ये आपकी प्रोग्रामिंग पे डिपेंडेंट है आप कैसे लगाते हो। नेक्स्ट एक और कंपोनेंट हम देखेंगे नेव बार। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देखते हो ऊपर नेविगेशन का एक मेन्यू होता है जो मोबाइल में अपने आप एक बार में कन्वर्ट हो जाता है, या जिसमें थ्री लाइंस होती हैं उस पर आप क्लिक करते हो तो एक मेन्यू टाइप का ड्रॉप होता है। तो ये अपने आप ऐसा रिस्पॉन्सिव बार इसमें बना हुआ है, ये कुछ ऐसा सा दिखाई देता है। हम इसके अंदर पूरा डिटेल नहीं जाएंगे, आप कोड Bootstrap की साइट पे देख सकते हैं इसका कैसे है। बट इसका बेसिक स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है जहाँ आप नेव लिखते हो और उसके बाद इसकी क्लासेस इंपॉर्टेंट है। तो नेव बार बेसिक क्लास है जो उसमें ये प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करता है। उसके अंदर नेव बार डार्क और बीजी डार्क, तो नेव बार डार्क इसको इसका प्राइमरी कलर वगैरह देता है और बैकग्राउंड कलर इसका चेंज करने के लिए आप बीजी क्लासेस के कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर का कंटेंट अभी हमने दिखाया नहीं है, बट आप कोई भी कंटेंट इसमें पुट कर सकते हो और बहुत अच्छे एग्जाम्पल Bootstrap की साइट पे आपको इसके मिल जाएंगे जहां से आप ये स्टार्ट कर सकते हो। इस एग्जाम्पल में हम देखेंगे कुछ components जो Bootstrap में ऑलरेडी अवेलेबल हैं। मोस्टली हम क्लासेस देखेंगे। तो अलर्ट एक कंपोनेंट है, इसके लिए आप अलर्ट, अलर्ट प्राइमरी इस तरह का कुछ यूज करते हो। तो जैसे मैं इनको अलर्ट बनाना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे आप जाओगे एच वन में और यहाँ पे आप क्लास अलर्ट यूज कर लोगे। तो आप सबसे पहले क्लास लिखोगे और उसमें आप अलर्ट जो कि उसको शेप देगा और फिर एक कलर चूज आप कर सकते हो। तो पहले शेप देते हैं, तो आप देखोगे ये थोड़ी शेप चेंज हो गई है लेकिन कोई कलर नहीं है, एक तरह से बैकग्राउंड व्हाइट दिख रहा है। तो अलर्ट डेंजर हम पुट कर देंगे, ये इसको रेडिश कलर देगा, तो आप देखोगे एक रेड बैकग्राउंड हो गया है। तो ये अलर्ट को मैंने यूज करके यहाँ पे देखा। उसके बाद मेरे पास कुछ लिंक्स हैं, पैराग्राफ्स हैं, इनमें भी मैं क्लास पुट करूंगा। तो सबसे पहले मैं अलर्ट ही ट्राई कर लेता हूँ, तो मैं इनमें भी अलर्ट पुट कर सकता हूँ। वैसे लिंक में आपको अलर्ट पुट करना सही नहीं है, मोस्टली आप बटन पुट करना बेटर रहेगा। तो यहाँ सक्सेस हमने पुट किया तो ये इस तरह से आ गया और ये इनलाइन है, आप देख सकते हैं केवल उतना ही ब्लॉक आया है, पूरा फुल विड्थ नहीं आया है, लेकिन अभी भी इसकी लिंक प्रॉपर्टी इनेबल्ड है। तो किसी भी टैग पे क्लास वही इफेक्ट देगी मोस्टली।
अब मैं पैराग्राफ यहाँ नीचे जो लिखा हुआ है इस पर भी एक अलर्ट अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ मैं अलर्ट वार्निंग पुट कर रहा हूँ, तो इससे ऑरेंजिश कलर का शेड आ जाएगा और यहाँ पे ये भी अलर्ट टाइप का कंपोनेंट हो जाएगा। तो हमने अभी अलर्ट कंपोनेंट एक्सप्लोर किया है, इसके अलावा भी हम कुछ components यूज करते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट जो हम देख रहे हैं वो बटन्स, जो सबसे ज़्यादा यूजफुल है। मोस्टली जहाँ भी एक्शंस होते हैं वहाँ बटन्स होते हैं। तो इसके लिए आप इनमें से कोई भी शेड यूज़ कर सकते हो। आप देख रहे हो प्राइमरी, सेकेंडरी, सक्सेस, ये सब कलर शेड्स हैं। आ, तो सबसे पहले मैं इस लिंक को ही चेंज कर देता हूँ क्योंकि लिंक जनरली बटन होने चाहिए। तो मैं B T N class use करता हूँ जो उसकी प्राइमरी शेप देगी। उसके बाद मैं एक कलर के लिए बी टी एन और बी टी एन में B T N primary put कर देता हूँ। तो ये एक ब्लूइश से शेड उसको देगा। तो इसको रिफ्रेश करोगे तो ये बटन जैसा दिखने लग गया और ये लिंक भी है, इस पर आप क्लिक करोगे तो अभी भी आप एच आर एफ पे चले जाओगे। बटन ज़्यादा सूटेबल है किसी लिंक को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो यहाँ पे जो भी आपने लिंक पुट किया है वहाँ पे आप रीडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे आप आउटलाइन बटन्स भी देख सकते हो जो कि थोड़े एम्प्टी से होते हैं, ये ज़्यादा बेटर दिखते हैं कई सिचुएशन में। इसमें आप स्पेशली यहाँ पे एक क्लास ऐड कर सकते हो, button outline primary. Button outline primary इसको ब्लूइश शेड दे देगा एम्प्टी। अभी ये फील्ड आ रहा है because शायद हमने दोनों क्लास एक साथ लगा दी हैं, तो मैं बटन प्राइमरी हटा देता हूँ और केवल बटन आउटलाइन प्राइमरी रखते हैं, तो इससे ये प्रॉपर आउटलाइन बटन बन जाएगा। नेक्स्ट हम एक कंपोनेंट देख रहे हैं बटन ग्रुप। तो साइड बाय साइड कुछ बटन्स का ग्रुप अगर आपको लगाना हो तो आप ये यूज कर सकते हैं। तो मैं इस पर्टिकुलर कोड को वहां से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। जस्ट हम यहाँ पे इसको अटैच कर रहे हैं सेम HTML। इसको रिफ्रेश करके देखते हैं तो यहाँ नीचे आप देख रहे हो लेफ्ट राइट मिडिल ये सारी चीज़ें आ गई हैं। इनका कलर भी हम चेंज करके देखते हैं तो सेम रूल अप्लाई होते हैं। जैसे मैं प्राइमरी एक कलर दे रहा हूँ, फिर सक्सेस कलर दे रहा हूँ और इन्फो एक कलर दे रहा हूँ। तो तीनों कलर डिफरेंट है, तीनों बटन थोड़े अलग दिखाई देंगे। तो बटन ग्रुप या कोई भी कंपोनेंट आप वहां से आपको कोड मिल जाएगा, आप उसको यूज कर सकते हो। नेक्स्ट हमको ये लिस्ट दिखाई दे रही है, हम इसको मॉडिफाई करेंगे। तो लिस्ट के लिए भी आप जा सकते हो सीधे लिस्ट ग्रुप components में। यहाँ पे आपको कुछ क्लासेस दिखेंगी, तो इस तरह की लिस्ट आपको दिखेगी जो काफ़ी मोबाइल फ्रेंडली है और फुल विड्थ आ जाएगी। तो यहाँ पे मैं इस लिस्ट को मॉडिफाई करता हूँ। उससे पहले मैं ये एनिमीज़ और आप देख रहे हो दो लिस्ट हैं। सबसे पहले मैं इसी लिस्ट को अलर्ट क्लास दे देता हूँ, थोड़ा सा वो एनिमीज़ को बेटर दिखाने के लिए। तो यहाँ पे मैं अलर्ट डेंजर क्लास यूज़ की है मैंने कलर के लिए। अब मैं सबसे पहले लिस्ट ग्रुप एक क्लास दूंगा जिससे यूएल पे हम इसको पुट कर सकते हैं। तो लिस्ट ग्रुप से ये ग्रुप बन जाएगा, बट ईच आइटम को पुट करने के लिए हमको हर आइटम पे भी एक क्लास पुट करनी पड़ेगी जिसको हम लिस्ट ग्रुप आइटम बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लिस्ट ग्रुप आइटम एक क्लास पुट कर दोगे। ये क्लास आपको हर आइटम पे पुट करनी पड़ेगी ताकि हर आइटम फुल विड्थ और मोबाइल फ्रेंडली दिखे। तो इसमें आप सारी क्लासेस पेस्ट कर देते हो। आप रिफ्रेश करते हो तो आप देखोगे आपको एक full width mobile friendly list दिखाई देगी, प्रॉपर स्पेसिंग है। इसमें से अगर किसी पर्टिकुलर आइटम को आपको सिलेक्टेड दिखाना है तो आपके पास एक एक्टिव क्लास है। तो यहाँ पे आप देखोगे ये एक तरह से सिलेक्टेड जैसा दिख रहा है, इसको आप बाद में प्रोग्राम भी कर सकते हो। अगर किसी आइटम को कलर देना है तो लिस्ट ग्रुप आइटम के आगे आप प्राइमरी या कोई भी डेंजर इस तरह का कलर दे सकते हो, तो वो एक शेड भी आप पुट कर सकते हो किसी भी आइटम पे। तो रूल्स काफी सेम है, शेप, साइज, कलर इस तरह की चीजें आप दे सकते हो। ये सब आपको डॉक्यूमेंटेशन में काफी क्लियरली मिल जाएगा।
नेक्स्ट हम नेवबार एक्सप्लोर कर रहे हैं। नेवबार आपका नेविगेशन जो टॉप मेन्यू होता है, आ, इसका कोड आप सीधे यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। मेन्यू दिख रहा है जिसमें काफ़ी चीज़ें हैं, बाद में आप डिलीट भी कर सकते हैं, बट एक सैम्पल कोड के लिए वो अच्छा है। तो मैं सबसे टॉप पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये नेविगेशन काफ़ी रिस्पॉन्सिव भी होता है, मोबाइल फ्रेंडली जिसको हम बोलेंगे। तो आप रिफ्रेश करते हो तो आप देख रहे हो यहाँ पे एक मोबाइल फॉर्मेट में ही दिख रहा है। ड्रॉप डाउन अभी नहीं ओपन होगा, हमने बूटस्ट्रैप जेएस इनेबल नहीं कर रखा। अभी आप देखोगे तो इन लिंक्स पे आप क्लिक कर सकते हो। एक मैंने थोड़ा जूम आउट किया है तो ये प्रॉपर दिख रहा है। तो नेवबार में यहाँ पे कुछ थीम्स हैं, जैसे डार्क थीम है, लाइट थीम है, ये भी प्राइमरी कलर के हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। पर नेवबार की पूरी थीम और उसका बैकग्राउंड अलग-अलग क्लासेस में है, तो दोनों को आपको चेंज करना पड़ेगा कंपैटिबल टाइप देने के लिए। तो मैंने यहाँ डार्क किया है, अब ये दोनों कंपैटिबल लग रहे हैं। तो इस तरह से आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, चीज़ें उसके ऑब्जेक्ट्स को अफेक्ट करेगी, दूसरा उसका बैकग्राउंड को अफेक्ट करेगी। तो मैंने यहाँ प्राइमरी दिया तो अब इस तरह से ये लिंक्स दिख रहे हैं, पर कुछ चीज़ें हाइड हो गई हैं उधर। तो आपको ये कंपैटिबल चीज़ें देखनी होंगी। अगर मैं दोनों को प्राइमरी कर देता हूँ तो ये बिल्कुल ही नहीं दिखाई दे रहा है। तो आपको एक कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा नेवबार के कलर्स का और उसके बैकग्राउंड का, जिससे कि काफ़ी विजिबल हो नेवबार। उसके अलावा उसके अंदर के कंपोनेंट को आप एक एक करके मॉडिफाई कर सकते हो, वो अपने आप रिस्पॉन्सिव होंगे मोबाइल में। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।